अब पोस्ट ओफिस से आपके पारसथ के डिलिवरी में कोई लेट लतीफी नहीं होगी क्योंकि भारतिय डागघर ने अब मॉडल डिलिवरी सेंटर की शुरुआत की है जिसके माध्यम से उसे दिन आपके पारसर के डिलिवरी हो सकेगी इसके लिए छोटे वाहनों की भी विवस्ता की गई है बतादे हल्दवानी मुखे डागघर के पोस्ट मॉस्टर चंज शेकर परगाई ने बताया कि पारसल का कारुबाब बढ़ता जा रहा है लोग ऑनलाइन समान की डिलिवरी भी करते हैं पारसल आता है तो हम उसकी चैटाई उसका रख रखाओ पर उसकी ट्रेकिंग, ट्रेसिंग और उसकी सेफटी के लिए CCTV कैमरा आधी सब ब्योसता है हमारे हैं अलग से एक भोन का दिर्माण करा करके बनाई गई है GST की विसंगतियों को लेकर प्रांतिय उद्योग व्यपार मंडल 26 परवरी को उत्रक्षन में विरोध प्रदर्शन करेगा जिसके बाद आगे की रणनीती तै की जाएगी संगठन अपनी उत्रक्षन में तीन सो पिचता एकाईयों में पुर्जोर विरोध की रूप रेखा को तयार कर रहा है व्यपार मंडल के प्रदेश अध्यक्ष नवीन वर्मा के मुतावेग GST प्राफधानों में बहुत मिसंगतिया सामने आ रही हैं जिसे व्यपारी बेहद दुखी हैं यही नहीं टेक्स रिटरन करने में चार्टेट अकाउंटेंट की जरुरत भी पड़ रही है जिसे व्यपारी आर्थिक बोज में दब रहे हैं देखें, GST को लेके सारा व्यपारी पूरे हिंदुस्तान का साढ़े साथ करोर्ड व्यपारी परिसांद है GST का जो रिफार्म इनने दिया है, जो इने साढ़े नौसौ संसोधन कीए जेस्टी कांशल ने उसके बाद ऐसा रिफार्म दे दिया है कि उसको साधरन ब्यापारी भरने सकता। बहुत ज़ादे हैली एडुकेटेड और जो एकाउंटेंज सी में बहुत ज़ादे महारत उसका हासिल है। साइद वो ही भर पाई उसको वरना हमारे साधरन ब्यापारी के बसका ये टेक्स भरना नहीं है तो हमारे मानना है कि अगर एक रास्ट एक कर की वियर्ष्ता हमारे मननी प्रदान मंत्री जी ने दे रख किया उनका हमना स्वागत भी किया लेकिन उस टेक्स को इतना सरल मनाया कि वो टेक्स हमारा आम ब्यापारी भर सके भई हमारी ब्यापारी को 50,000 रुपे या एक लाग रुपे खर्च करके चार्टर टेक्स एडवाईजर क्यों रखना पड़े सीम त्रिवेन सिंग रावत ने पुलिस लाइन में महीला कमांडो फोर्स और स्मार्ट महीला चीता पुलिस यूनिट के डेमो का शुभारम किया इस दोरान कारेकर्म में सच्चिव ग्रह नितीश जहा और पुलिस महाने देशर अशोक कुमार के साथ राज्य पुलिस के कई सीनिय अफसर भी मौशूत रहे भविष्य की चुनोतियों को देखते हुए आतंकवादियों की हर गति वीडियों को नाकाम करने की दिशा में उत्रखंड एंटी टेरिस्ट स्कुयर्ड विंग में महीला कमांडो दस्तिक को शामिल किया गया है देहरदून की पुलिस लाइन में इस महिला कमांडो दस्तिक की बेसिक ट्रेनिंग जोडशोर से चल रही है कमांडो टेनर शिफूजी शौर्य भार्दवाज ने इन महिला कमांडो को ट्रेनिंग दी है उत्रा खंड वचे तो लाइन ओडर की दिश्टी से एक सांति प्रियराज्य है लेकिन जब हम महिला कमांडो की बात करते हैं या महिलाओं के ससक्तिकरण की बात करते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि केवल और केवल लाइन ओडर की सिच्वेशन जब खराब होती है पैसे में ही वो काम नहीं करेंगी बल्कि उससे उनका जो जो मानसिता है उसमें भी परिवर्दन आता है और इससे जो जो यहां पर शेकड़ों जो बच्चियां यहां पर आज इस कारिकम को देख रही थी उनके मन में भी एक जोस और रुटसा होता है कि हाँ हम किसी से कम नहीं है हम भी कर सकते हैं इस तरह के हैरतंगेज करतब यहां पर हमारी कमांडोस ने दिखाये हैं और अपने आप में बेमिशाल है मंगलबार देर रात हरिद्वा पुलिस ने कारवाई करते हुए शिव मूर्ती चौक के पास एक होटल पर छापे मारी करते हुए देह वेपार में सनलेब दो यूफ्तियों को दो यूफ्कों के साथ अपति जनक सित्थी में गरफतार किया मामले के बारे में सियो सिटी अभे सिंग ने बताया कि पुलिस द्वारा देर रात होटल में की गई च्छापे मारी में दो यूवर्क और दो यूफ्तियों को होटल मैनेजर के साथ देह वेपार में गिरफतार किया गया है महीं पकड़े गाए दोनों यूवर्क बिजनौर के रहने वाले बताये जा रहा हैं जबकि दोनों यूफ्तियां हरिद्वार की रहने वाली हैं मौके पर जो संदीब बलूनी है मैनेजर उनकी संदीब तता इसमें मिली इसमें दो लड़के जो कि बीजनौर के रहने वाले थे उपेंद्र और संदीब इनको हमारी टीम ने अरेस्ट किया हरिद्वार महाकुम में अकर्शन का सबसे बड़ा केंडर नागा साधू का हरिद्वार पहुंचना शुरू हो गया है नागा साधू के सबसे बड़े अखाड़ों में से एक निरंजनी अखाड़े की पेशवाई अगामी तीन मार्श को निकाली जाएगी जिसमें बड़ी संख्या में नागा साधू शिर्कत करेंगे हाईदवार में निरंजनी अखाड़े के प्रांगर में पहुंचे नागा सागुधू का स्वागत किया गया और इसी के साथ निरंजनी अखाड़ा के में कुम्ब से जुड़े धार्मिक कार्यों का भी आगास हो गया है निरंजनी अखाडे में पहुंचे नागा सन्यासियों का यहां वेदे विधान से पूचन किया गया और इस मौके पर कई धार में कारे भी संपन हुए उसके बीजिल्स देता हुए जीखे नागाबा जो श्रिमें आए आए हुए है आज इनका हमने श्वगत किया है और हमारे साथ कि अपर मेरा भी स्वगत किया इनका अभी हमारे नागाओं का आग मुझू शुरू हो गया है तो आज से चितने बी नागा हमारे है देश के पांच राज्यू में कोरोना मरीज बढ़ने पर उत्रक्षन में भी अतरिक सतर्क्ता बरती जाने लगी है मंगलवार से महराष्ट, गुजरात, केरल, मद्रप्रदेश और चतिसगर से आने वाले लोगों की जिले के बॉर्डर पर कोरोना की जांश कराई जाएगी इसके लिए आशारोरी चेक पोस्ट, रेलवेस्टेशन और एयरपोर्ट पर विवस्ता बनाई जा रही है कोरोना के मरीज देश में कम हुए तो करीब तीन महीने पहले अनलॉक की गाइडलाइन को देखते हुए बॉर्डर से कोरोना चेक पोइंट हटा दिये गए थे लेकिन कोरोना वैक्सीन आने के बाद देश के अधिकांस जिलो में कोरोना मरीज खट रहे हैं हारा कि महराष्ट, कुजराद, केरल, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में फिर से मरीजों का भढ़ना शुरू हो गया है उत्राखन की खबरों में बस इतना ही लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहे हैं